नमस्कार दोस्तों आप से भी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल भारतिय करेंशी पर जहांदी जाती है पुनाने नोट वे सिकों की सही जानकारी मैं हूँ आपका दोस्त महेश परजापत दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच पैसे के किमती सिकों के बारे में वो कौन-कौन से सिके हैं जिनकी केमत कई अजारों में जाती है दोस्तों अगर आपके पास भी ऐसे पांच पैसे के सिके हैं तो उसकी पूरी जानकारी कमेंट बॉक्स में सेर करे क्योंकि इन 5 पैसे को शिकों की पूरी जानकारी इस वीडियो में दुमा इस वीडियो में वस उन्हीं शिकों की बात होगी जिनकी किमा 100 रुपिये से या फिर 100 रुपिये से ज्यादा है इसलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पर पहले बार आए हैं तो न बहुत बहुत धन्यवात हैं दोस्तों ये 5 पैसे की शुरुवात 1957 से हुई थी जब भारत में डेसिमल सिस्टम लागू किया गया था 1957 से पहले आना सिरी चलती थी ये 5 पैसे की सिके 1957 से लेकर 1994 में तक जारी किये गए थे और कई भागों में इन सिकों को बनाए गया था सबसे पहले ये सिके 1957 से 1963 के मद्दे चलाए गए थी इन सिकों का जो मेटल होता है वो हता है कौपर निकल बजन में ये 4 ग्राम के आसपास होते हैं साइज 22 सेप स्क्वाइर होता है इन सिकों की डिजाइन की बात करें तो ये सिके की सामने का जो भाग है असोक स्तम दिखाए गया है लेफ साइड में भारत और राइट साइड में इंडिया लिखा गया है इन सिकों की रिवर साइड की बात करें तो रिवर साइड हिंदी में टोप में लिखा गया है रुपे का 20 वह भाग और बीच में अंकों में 5 लिखा गया है और निचे नेपे से लिखा गया है और इयर दिखाए गया है और मिंट मारक दिखाए गया है तो इन शिकोई किमत पांच रुपे से लेकर 25 रुपे तक जाती है अब बात करते हैं 1964 से लेकर 1966 के मद्दे बने शिकोई की इन शिकोई का मेटल बजन वही है जो पहले वाले शिके का था रिवर साइड में छोटा सा बदलाव किया गया था ने पैसे की जिगह पांच पैसे ल मिन्ट का शिका रेर है इस हिकोई की पैचान है 1964 क के निचे स्टार मिन्ट मारेक और इस हिक्प्खे कैमत very fine कंडिशन में 000 रुपे और UNC कंडिशन में 500 रुपे वहीं 1965 में ये हिके तीन मिन्टों में बने थे जिसमें हैसे की चाहरे है जिसकी कीमत fine condition में 400 रुपी है और UNC कंडिशन में अगर है तो ये सिके कीमत 1500 रुपी है वही 1966 में ये सिके बारत की 2 मिन्टों में बने थे बुम्बे मिन्ट और कलकता मिन्ट और ये दोने ही सिके रेर हैं और इनकी कीमत 50 रुपे से लेकर 200 रुपे तक जाती है UNC कंडिशन में अगला सिका है 1966 से लेकर 1971 तक बने सिको की इन सिको में बदलाव किया गया था इन सिको का जो मेटल था कोपर निकल से बदल कर ऐलमूनियम मेगनेसियम कर दिया गया था वहीं वजन भी 1.5 ग्राम के आसपास हो गया साइज 22 में से और सेप स्क्वाइर था इन सिको कीमत फाइन कंडिशन में 100 रुपे और UNC कंडिशन में है तो 300 रुपे तक जाती है 1970 के सिके स्केर है जो कि 3 मिंटों में बढ़े थे बोंबे मिंट, कल्काता मिंट और हैदराबाद मिंट जिनकी कیमत 50 रुपे से लेकर 100 रुपे तक जाती है फाइन कंडिशन में 50 रुपे एं UNC कंडिशन में अगर सिके है है तो 100 रुपे अब बात करते हैं 1922 से लेकर 1924 तक बने शिको की इन शिको का जो मेटल बजन साइज वही था पेले वाले शिके जैसा इन शिको भी डिजाइन में भी बदलाव किया गया रिवर्साइड में ओवर्साइड वे सी थी पेले वाले शिके जैसी रिवर्साइड में पेसे हिंदी मे पैसे इंगलिश में लिखे गए थे बीच में अंको में 5 दिखाए गया येर दिखाए गया और मिंट्मारक दिखाए गया इन शिकों में अगला केमती सिका है और एक rare सिका है जो 1975 में बना था कलकता मिंट में इस सिके केमत के बात करें तो fine condition में 100 रुपे और UNCA condition में अगर यह सिका है तो इस के केमत 500 रुपे तक जाती है फिर इन ही सिकों में अगला केमती सिका है 1980 का कलकता मिंट में बना था इस rare सिके के केमत 100 रुपे से लेकर 300 रुपे तक जाती है fine condition में 100 रुपे और UNCA condition में अगर यह सिका है तो इस सिके केमत 300 रुपे दोस्तो अब बात करते हैं इन पांच पैसे के सिकों में सबसे ज्यादा किमत रखने वाला सिके की यह सिका 1984 में बना था दोस्तो 1984 में दो तरीके के सिके बने थे एक सिका कॉमन है वहीं दूसरा सिका इन सिकों में rare है दोस्तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं इन दोनों सिकों में rare सिके की पैचान है 1984 में इन पांच पैसे इस शिकों पर असोख स्तम के साथ सत्य में जैते की सुरुआत हुई थी जिस सिके पर सत्य में जैते लिखा गया है वो सिका rare है दूसरा सिका समने सिका है इन rate सिकों किमत की बात करें तो इन शिकों की UNC कंडिसन में 3500 रुपय से लेकर 5000 रुपय तक जाती है वहीं verified कंडिसन में इस शिके किमत 1500 रुपय से लेकर 2000 रुपय तक जाती है दोस्तों आप बुक की रिफरेंट से देख लिजिए 1984 में ये सिके बने थे ये सिके समने इन पर सत्य में जैते लिखा हुआ नहीं था और इन शिकों पर 1984 के असो का लोईन केपिटल सत्य में जैते लिखा गया था और इन शिकों किमत बुक में दिखाई गई है 1500 रुपय से लेकर 3500 रुपय तक आज इस शिकों किमत 3500 रुपय से लेकर 5000 रुपय के मद्दे हो सकती है फिर ये सिके 1985 से लेकर 1994 तक जारे किये गए थे इन शिकों का जो मेटल, बजन, साइज वही था पिछले सिके जैसा डिजान में वही कोई बदलाव नहीं था इन पांच पैसे इस सिकों कि केमत 1985 का कलकता मिंट में बना था UNC कंडिशन में इस सिके केमत 200 रुपय तक जाती है वहीं फाइन कंडिशन में इस सिके केमत 100 रुपय तक जाती है फिर यह सिके 1990, Bombay Mint, 1992, Bombay Mint, 1993, Kalqatah Mint और Hyderabad Mint के सिके केमटी हैं जिनकी केमट 20 रुपे से लेकर 100 रुपे तक जाती है Fine Condition में 20 रुपे, UNC Condition में अगर यह सिके हैं तो 100 रुपे तक जाती है दोस्तों यह थे 5 पैसे के केमटी सिके एक बार फिर से आपको जल्दी से इन शिकों की बारे में बता देता हूँ आप नोट कर लिजी अगर आपने अभी तक नोट नहीं किया है तो 1964 हैदराबाद Mint का सिका रह रहा है जिसकी केमट 100 रुपे से लेकर 500 रुपे तक जाती है 1965 का हैदराबाद Mint का सिका रह रहा है जिसकी केमट 400 रुपे से लेकर 1500 रुपे तक जाती है 1966 बोम्बे Mint और कलकता Mint के सिके रहा है जिसकी केमट 50 रुपे से लेकर 200 रुपे तक जाती है फिर 1969 का Bombayment का सिखा जो की इसकी केमत 100 रुपे से लेकर 300 रुपे तक जाती है फिर 1970 का जो Bombay और कलकतामेंट में बना था ये सिकेस कह रहे हैं इनकी केमत 50 रुपे से लेकर 100 रुपे तक जाती है फिर 1975 कलकतामेंट का सिखा जिसकी केमत 100 रुपे से लेकर 500 रुपे तक जाती है फाइन कंडिशन में 100 रुपेर यूएनसी कंडिशन में 500 रुपे फिर 1980 का कलकतामेंट का सिखा जिसकी केमत फाइन कंडिशन में 100 रुपेर यूएनसी कंडिशन में 300 रुपे फिर उनीसेौ चुराइस शिका जो कलकतामेंट में बना था जिसके असोख स्थम के निचे सत्ह में जैयते लिखा गया है इस शिके किमात UNC कंडेशन में 3600 रुपिय से लेकर 5000 रुपिय तक जाती है वहीं 1985 का कलकतामेंट का शिका जिसकी केमा 100 रुपे से लेकर 200 रुपे तक जाती है दोस्तों ये थी 5 पेसे के सिकों में आने वाले कीमती सिकों की जानकारी अगर आपके पास भी ऐसे 5 पेसे के सिकें हैं तो एक बार जरूर चेक करें क्या ये सिकें आपके पास हैं अगर नहीं है तो इसे रेर सिकों को तलासने कोसिस करें कमेंट बोक्स में जरूर दोस्तों बताएं आज की ये वीडियो आपको कैसे लगी वीडियो पसंद आईए तो लाइक कर देजिए और कमेंट बॉक्स में वीडियो के बारे में जरूर बताएं आज की वीडियों बस इतना ही वीडियो लाट तक देखने के लिए आप से भी का बहुत बहुत धन्यवाद जे हिन जे भारत